हे गाइस, मैं इंदर 24 by 7 everything से स्वागत करता हूं आप सब लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पे। तो हम फिर से वापसी आ चुके हैं लेकर एक नई वीडियो जो कि है Asus Zenfone Max Pro M1 पे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Android 10 Beta 4 versus Android 10 Beta 3, that is 432 version with version 429। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ले चलता हूँ अबाउट सेक्शन में, कंफर्म करा देता हूँ कि इस टाइम पे मैं Android 10 बेस रोम पे हूँ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ये जो इंस्टॉल वर्जन है वो है 432, तो इसके बेसिस पे हम 429 के साथ कंपैरिजन करेंगे। तो सब उसके बाद सबसे पहले इसमें जो सिक्योरिटी पैच लेवल है वो है 5 अगस्त 2020 का। जो 429 या बीटा 3 है उसमें जो सिक्योरिटी पैच लेवल है वो है 5 जून 2020 का। इसकी जो बिल्ड डेट है वो है सितंबर 3, बीटा 3 की जो बिल्ड डेट है वो है जून 14 2020। अब नॉर्मल लाइक कंपैरिजन के बाद आप चलते हैं सिस्टम में। सबसे पहले दोनों में ही जेस्चर्स अवेलेबल हैं, लाइक सिस्टम नेविगेशन हो चाहे जेस्चर बेस हो। तो ये मैं कवर अप नहीं कर रहा हूँ, इसको मैंने ऑलरेडी डिटेल में कवर अप किया है। मैं दोनों ही वर्जन्स का रिव्यू, जो डिटेल रिव्यू है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ताकि आप बाद में गो थ्रू कर सकें। इसके अलावा आप चलते हैं डेवलपर ऑप्शंस देख लेते हैं दोनों में कहाँ चेंज है। बट अगर आपको नहीं पता कि डेवलपर ऑप्शंस कैसे टर्न ऑन करनी है तो अबाउट सेक्शन में जाइए, सबसे नीचे बिल्ड नंबर यहाँ पर 7 to 8 time tap कीजिए। उसके बाद वो बोलेगा you are a developer now. उसके बाद डेवलपर ऑप्शंस आ जाएंगी। उसके बाद अगेन वही चीज़, सबसे पहले आप डिबगिंग में जाएँ, ये यूएसबी डिबगिंग ऑन होनी चाहिए, चाहे आप एंड्रॉयड ओरियो पे हैं, एंड्रॉयड पाई पे हैं, Android 10, ये हमेशा ऑन करके रखिए, ये बहुत ही बेनिफिशियल चीज़ है। इसके बाद चलते हैं Android 10 स्पेसिफिक है जो है गेम ड्राइवर प्रेफरेंसेस, इसके ऊपर भी मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, तो इस टाइम को कट डाउन करने के लिए वो मैं डिस्कस नहीं करूँगा, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा ताकि आप बाद में उसको गो थ्रू कर सकें। इसके बाद चलते हैं ड्राइंग सेक्शन में। तो ड्राइंग सेक्शन में भी दो चीज़ें हैं, <clears throat> एक है Windows animation, then transition animation and फिर है एनिमेटर। अगेन ये एंड्रॉयड पाई में भी अवेलेबल अवेलेबल है। तो आप मैं आपको लाइक रिकमेंड करूंगा कि आप इसका एनिमेशन स्केल तीनों ही ऑप्शंस का 0.5x कीजिए। उसके बाद आपको जो एनिमेशन की स्पीड है या आपके जो भी प्रोसेसिंग है वो थोड़ी फास्ट देखने को मिलेगी। इसके बाद चलते हैं सबसे नीचे थीमिंग सेक्शन में, जो कि सिर्फ Android 10 बेस के लिए ही है या Android 10 base stock ROM के लिए, दोनों के लिए अवेलेबल है, चाहे वो बीटा 4 हो चाहे बीटा 3 हो। एक में आप एक्सेंट कलर चेंज कर सकते हो, दूसरे में बॉडी फॉन्ट और हेडलाइन फॉन्ट, और तीसरे में आइकन शेप। मैं आपको icon shape check like change करा के दिखा देता हूँ। तो मैंने टीयर ड्रॉप सेलेक्ट किया तो टीयर ड्रॉप हो गया। इसके अलावा अगर मैं डिवाइस डिफ़ॉल्ट में पर्पल कलर कर लेता हूँ तो यहाँ पर भी पर्पल कलर आया, पर्पल कलर है, यहाँ पर भी पर्पल कलर आ गया। बट बेटर है कि मैं इसे डिवाइस डिफ़ॉल्ट कर दूँ।
अब चलते हैं सिक्योरिटी के सेक्शन में। तो दोनों ही वर्जन में पिन हो, पैटर्न हो, पासवर्ड या swipe, all are working absolutely fine, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है उसमें। इसके अलावा फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक दोनों चल रहे हैं। 432 में स्मूदर है और 429 में कभी कभार लेटेंसी सी आ जाती है, बहुत मिनिमल लेटेंसी है बट है। तो ये एक बेसिक आपको वेरिएंट देख लाइक चेंज देखने को मिला। सबसे पहले था कि सिक्योरिटी पैच लेवल हायर है, उसके बाद ये दूसरा पॉइंट हो गया कि इसमें जो फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो थोड़ा स्मूथ चलता है एज़ कंपेयर टू 429। तो अभी तक 432 में जो है वो मतलब 429 के कंपैरेटिवली ऊपर चल रहा है। तो चलिए हम नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं जो कि स्टोरेज सेक्शन। तो चाहे इंटरनल स्टोरेज हो चाहे एक्सटर्नल स्टोरेज जिसे हम पोर्टेबल कहते हैं, दोनों ही वर्जन में सही चलता है। बट जो 432 में है, जब हम लाइक यूएसबी प्रेफरेंसेस जिसके ज़रिए क्या यहाँ पर micro S B U S B cable लगा के अपने लैपटॉप या पीसी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, वो 432 में वर्किंग फाइन, बट 429 पे वो कनेक्ट नहीं हो पाता है। तो ये एक बग है 429 पे, तो फिर भी अभी भी अपर हैंड 432 का ही चल रहा है। स्टोरेज के बाद अब चलते हैं साउंड सेक्शन में। तो दोनों ही केसेस में इम्प्रोवाइज थी, लाइक 429 में इम्प्रोवाइजेशन इम्प्रोवाइजेशन थी as compare to version 407 and 424, but उस पर्टिकुलर वर्जन में भी कई लोगों को प्रॉब्लम थी, तो मैंने एक उसके लिए भी एक वीडियो बनाई थी जिसका लाइक लिंक मैं अगेन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ताकि आप बाद में गो थ्रू कर सकें। और जो 432 वर्जन है जो कि लेटेस्ट बीटा वर्जन है, एज पर चेंज लॉग asus ने बेस या बास जो भी है उसे कहते हैं उसे इम्प्रोवाइज़ किया, but according to my personal usage and so on अभी भी उसमें 30 टू 40% लाइक मार्जिन है जो उसे इम्प्रोवाइज़ किया जाए। तो अगेन दोनों ही केसेस में जो वीडियो मैं नीचे आपको लिंक में दूंगा for the audio problem and so on, वो आप फॉलो ऑन कर सकते हैं और वो आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व कर देगा। साउंड के बाद आप चलते हैं डिस्प्ले सेक्शन में। डिस्प्ले सेक्शन के बाद चलते हैं अब उसके बाद लॉक स्क्रीन डिस्प्ले। तो दोनों ही केसेस में शो लॉकडाउन ऑप्शन अवेलेबल है और उसके बाद when to show, और दोनों में वो लाइक बेहतरीन चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है एट ऑल। डिस्प्ले के बाद अब आते हैं सबसे क्रिटिकल पार्ट जो कि है बैटरी। तो सबसे पहले बात करेंगे चार्जिंग टाइम की। तो 432 वर्जन में it took nearly about 3 hours and 8 minutes to fully charge from 0 to 100%, but जो 429 था उसमें चार्जिंग फास्ट थी, तो उसने उस उस टाइम पे लिया था 2 hours and 53 minutes to fully charge from phone from 0 to 100%। इसके अलावा आइडियल बैटरी ड्रेनेज भी 432 में एज कंपेयर टू 429 थोड़ी सी ज़्यादा है, like 6 to 7% over a span of 7 to 8 hour या 8 टू 9 आवर, और उस केस में 4 टू 5% या कभी 5 to 6% over a span of 7 to 8 hour या 8 टू 9 आवर। तो उसमें 1% कम थी बैटरी ड्रेनेज या idle battery drainage as compare to 432। तो बैटरी सेक्शन में अभी तक चार्जिंग और आइडल बैटरी ड्रेनेज में 429 का अपर हैंड है या अपर एज है। तो अब चलते हैं गेमिंग सेक्शन के लिए। तो दोनों ही केसेस में लाइक कॉल ऑफ ड्यूटी के बारे में बात करेंगे और फ्री फायर के बारे में।
तो सबसे पहले बात करते हैं कॉल ऑफ ड्यूटी की तरफ से। तो दोनों ही वर्जन्स में मैंने मीडियम ग्राफिक क्वालिटी और हाई फ्रेम रेट के साथ वन आवर का एनालिसिस किया ऑफ गेम प्ले और दो से तीन बार दोनों ही केसेस में खेली। तो वर्जन 432 में जब एक घंटे का गेम प्ले होता है तो नियरली अबाउट जो बैटरी कंजप्शन है वो है 15 to 16 percent, but whereas on 429 वो ही जो कंजप्शन है वो नियरली अबाउट कभी 17 टू 18 परसेंट है, कभी 18 टू 19 परसेंट है। तो इस केस में 432 वर्जन का अपर हैंड है एज कंपेयर टू 429। इसके अलावा जो टेम्परेचर रीडिंग है वो दोनों ही केसेस में सेम थी, like 36 before starting and 40 after completing the one hour of game play. अब बात करते हैं फ्री फायर गेम की। तो फ्रॉम फ्री फायर की साइड से with the version 432 I was using these like ultra graphic settings और बाकी की बाकी सारी डिफ़ॉल्ट है, उसमें मैंने कोई चेंजेस नहीं की। तो इसमें जब मैंने गेम प्ले खेला तो nearly about 14 to 15 percent of battery was consumed और जो टेम्परेचर रीडिंग्स थी वो थी 33 before starting the game play and 40 after completing the game play. वैसे तो मैंने 429 पे फ्री फायर खेल के नहीं देखी थी, but as compare to my friends experience and so on, तो मोर और लेस दोनों में सेम ही होगा। बट अगर हम कॉल ऑफ ड्यूटी के बेसिस पे चलें तो शायद 429 में आपको बैटरी कंजप्शन थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिले। आने वाले टाइम में मैं free fire as an like replacement use करूँगा पबजी की अपने हर एक रिव्यू में, तो आपको तब भी वहाँ पर कवर ऑन हो जाएगा ये सारी की सारी चीज़ें। इसके अलावा कई यूज़र्स ने कंप्लेन की है यार 432 में उन्हें लैग देखने को मिला, तो यार मैं कंफर्म करा देता हूँ कि मेरे एंड पे जो वर्जन है, आई वुड से वेरिएंट है, वो है six plus sixty four G B. तो एक बार ही रिकमेंड करूँगा अगर आप रीसेट कर सकते हो फ़ोन तो फुली रीसेट करके लाइक फ्रेश क्लीन स्टार्ट करके आप देख सकते हो, क्या पता उसमें आपको ये प्रॉब्लम ना देखनी पड़े। बैटरी के बाद आप चलते हैं कनेक्टेड डिवाइसेस में। तो कनेक्टेड डिवाइसेस में मैं दो ही चीज़ें टेस्ट करता हूँ, एक है फाइल ट्रांसफ़र और दूसरी लाइक यूजिंग ब्लूटूथ, एंड दूसरी चीज़ होती है ऑडियो वाया ब्लूटूथ डिवाइसेस। तो ब्लूटूथ की तरफ से ये दोनों ही चल रहे हैं। इसके अलावा होती है स्क्रीन कास्टिंग, तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है दोनों ही केसेस में, लाइक वर्जन 432 हो चाहे 429 हो, दोनों ही केसेस में स्क्रीन कास्टिंग अच्छी तरह चल रही है। बट एक प्रॉब्लम है कि ये सिर्फ मेरे एंड पे इंटेल बेस्ड लैपटॉप या पीसी पे ही चल रही है, एएमडी बेस्ड लैपटॉप पे नहीं चली, और अभी तक मुझे इसका कोई रेजोल्यूशन भी नहीं मिला है। अगर कभी मिला तो ज़रूर कोई एक, एक वीडियो उसके ऊपर भी बना दूंगा। कनेक्टेड डिवाइसेस के बाद आप चलते हैं नेटवर्क एंड इंटरनेट। तो ये दोनों ही केसेस में लाइक मेरे एंड पे कोई भी मेजर प्रॉब्लम मुझे फेस करने को नहीं मिली थी। लाइक सबसे पहले बात कर लेते हैं वाईफाई कॉलिंग की। तो दोनों ही केसेस में सिर्फ जियो के लिए अवेलेबल है, एयरटेल के लिए अभी तक अवेलेबल नहीं है। इसके अलावा ना नेटिव वीडियो कॉल की ऑप्शन अवेलेबल है, ना कॉल रिकॉर्डर की। इसके अलावा वाईफाई कनेक्टिविटी हो, चाहे मोबाइल इंटरनेट हो, चाहे एसएमएस हो या कॉल हो, चारों की चारों चीज़ें फाइन, लाइक वर्किंग फाइन है दोनों ही दोनों वर्जन में, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है उस उस चेंजेस में। इसके अलावा आप दोनों ही केसेस में आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगी लाइक सजेशन, तो आप जितना मर्जी कर लो अपनी मर्जी से कभी चल जाती हैं कभी आ जाती हैं। तो ये एक तरह का बग भी है यार, इरीटेटिंग भी है। मुझे नहीं पता कि यार ये asus की तरफ से पर्पसली किया गया कि नहीं किया गया, बट यार ये बड़ा अनोइंग है, दोनों ही वर्जन्स में ये सेम है।
अब बात करते हैं क्विक सेटिंग्स की तरफ से। तो दोनों ही वर्जन में जो भी हमें क्विक सेटिंग्स मिली हैं वो दोनों की दोनों चल रही हैं, लाइक वर्किंग फाइन, चाहे वो टॉर्च हो, चाहे वो डार्क थीम टॉगल हो, चाहे जो भी आप यहाँ पर आपको अवेलेबल है वो सभी की सभी सही चल रही हैं। तो इसको मैं ज़्यादा खींच नहीं रहा हूँ, यहीं की यहीं छोड़ रहा हूँ। इसके बाद बात करते हैं डिफ़ॉल्ट ऐप शिफ्ट में। तो यूजली स्टॉक रोम में मैं सिर्फ एक ही ऐप सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ जो कि है एफ एम रेडियो। तो एफ एम रेडियो भी दोनों ही दोनों वर्जन्स में एब्सोल्युटली फाइन वर्क कर रहा था। तो अगर आप 429 टेस्ट करना चाहते हो पहले तो आपको उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर डायरेक्टली 432 तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बात कर लेते हैं प्ले प्रोटेक्शन सर्टिफिकेट की या सर्टिफिकेशन की। तो कई यूज़र्स को कंप्लेन थी कि भाई यार मेरे एंड पे ना यार डिवाइस सर्टिफाइड नहीं आ रही। तो मेरे एंड में दोनों ही केसेस में डिवाइस इज सर्टिफाइड, ये है 432 के बेसिस में और 429 का आप जब अगर डिटेल रिव्यू देखना चाहोगे जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उसमें भी आपको यही चीज़ देखने को मिल जाएगी। अब बात करते हैं status of camera to API। तो दोनों ही वर्जन्स में अगेन लेवल 3 की सपोर्ट है, तो इसे मैं अगेन यहीं पे छोड़ रहा हूँ क्योंकि ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। इसके अलावा जी कैम जो अवेलेबल है वो भी नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया जाएगा ताकि आप बाद में उसे टेस्ट कर सकें कर सकें। अब बात करते हैं डी आर एम इन्फो, जिसे हम कहते हैं वाइड वन सर्टिफिकेशन। तो यार दोनों ही केसेस में मेरे एंड पे तो वो एल थ्री था और ये तब से आ रहा है जब से मैंने बीटा वन वर्जन की firmware file T W R P mode में फ्लैश कर ली थी और उसके बाद मैं कभी भी बैक नहीं आ पाया। इसके अलावा स्टॉक कैमरा दोनों में ही है, बट बीटा फोर में एज कंपेयर टू बीटा थ्री थोड़ी सी इंप्रूवमेंट देखने को मिली है और बीटा थ्री में बीटा वन और बीटा बीटा टू के बेसिस में थी, तो अगेन इसमें भी जो अपर एज है वो बीटा फोर की है। इसके अलावा ये है अपना जी कैम, जिसका लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो सब कुछ चल रहा है सिवाय स्लो मोशन के। अब बात कर लेते हैं बेंचमार्क स्कोर्स की। तो सबसे पहले ओपन कर रहा हूँ एंड टू बेंचमार्क स्कोर्स। तो थोड़ी सी हैरानी की बात है कि यार बीटा फोर में जो स्कोर्स हैं वो बीटा नाइन बीटा थ्री के कंपैरेटिवली थोड़े से कम है। लाइक बीटा फोर में जो एंट टू स्कोर है वो है one lakh forty four thousand eight hundred and fifty nine, जबकि जो बीटा थ्री में थे वो थे one lakh forty eight thousand five hundred and forty four. तो यार ये एक और बात भी है, आप जितनी बार रन करोगे आपके जो बेंचमार्क स्कोर्स हैं वो हमेशा चेंज ही देखने को मिलेंगे और वेरिएंट टू वेरिएंट भी ये फ़र्क पड़ता है, battery charging time and so on. तो इसमें मैं ज़्यादा देता नहीं हूँ, बट लोगों को होता तो वीडियो में इंक्लूड कर लेता हूँ। लाइक कई यूज़र्स कहते हैं कि भाई यार ये भी दिखा देना, यार ये भी कवर अप कर देना। अब बात करते हैं गीक बेंच स्कोर की तरफ से single core and multi core score. तो बीटा फोर में जो सिंगल कोर स्कोर है वो 279 है और जो बीटा थ्री में था वो थोड़ा कम था, वो था 263। इसमें जो मल्टी कोर स्कोर है वो है double one four three, but जो मल्टी कोर स्कोर 429 में था वो थोड़ा ज़्यादा था, वो था डबल वन सिक्स वन। तो अगेन वही चीज़ है यार, ऊपर नीचे होता ही रहता है इनमें। इसके बाद बात करते हैं कंप्यूटेशन की using open C L A P M. तो इसमें जो स्कोर है बीटा फोर में वो है डबल फोर टू और जो अपना बीटा थ्री में था वो था डबल फोर सेवन, तो nearly about four to five increment है बीटा नाइन बीटा थ्री में। तो ओवरऑल लाइक इक्वल ही है, कोई इसी में इसमें ज़्यादा है कोई इसमें ज़्यादा है। तो अभी तक भी जो चल रहा है बीटा फोर की अपर हैंड चल रही है। अब बात कर लेते हैं रैम एंड मेमोरी मैनेजमेंट की। तो आपको एक दो ऐप्स ओपन करके दिखा देता हूँ, जैसे कि हम कॉल ऑफ ड्यूटी पे थे तो अब ये सिर्फ कनेक्ट कर रहा है सर्वर से, बट ये ओपन उसी विंडो से होगा या स्क्रीन से होगा जहां हम इसे छोड़ के गए थे इस वीडियो को बनाते बनाते। इसके अलावा बात कर लेते हैं फ्री फायर गेम की। तो फ्री फायर आई थिंक दोबारा से रीस्टार्ट हुई है, तो ये थोड़ी सी गलत बात हो गई है हमारा बीटा फोर वर्जन में। तो इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है, कई कई बार क्या होता है कि ओएस की तरफ से कई ऐप्स पीछे से फ्लश कर दी जाती हैं, तो ये आपको देखने को मिल सकता है। तो कब लाइक अगेन ये बीटा वर्जन है, कभी आपको फाइव टू टेन मिनट्स देखने को मिलेगा कि ऐप बैकग्राउंड में थी, और कभी कभार तो यार फोर टू फाइव मिनट में उसे फ्लश कर दिया जाता है। बट ये चीज़ मुझे 429 में देखने को नहीं मिली थी, उसमें जो bat like RAM and memory management थी वो एब्सोल्युटली वर्किंग फाइन थी। तो इसमें फिर 429 आ गया आ गया। तो अभी तक जो ओवरऑल रिव्यू स्कोर चला है वो बीटा फोर के हक में है, लाइक थोड़े से अपर पॉइंट है, आ, जैसे कि लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच हो गया, उसके अलावा जो सिक्योरिटी सेक्शन में फेस अनलॉक या फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो भी लाइक ज़्यादा स्मूदर है। इसके अलावा इम्प्रूव्ड साउंड है, और उसके अलावा लाइक यूएसबी प्रेफरेंस जहाँ ताकि आप अपने फ़ोन को लैपटॉप या पीसी से कनेक्ट कर सकते हो। और जो उसमें गुड बात थी या बढ़िया बात थी 429 में वो था कि good battery charging time, less idle battery drainage है सिर्फ एक परसेंट का ही था, एंड उसके अलावा थोड़ी सी अच्छी रैम एंड मेमोरी मैनेजमेंट। तो ओवरऑल जो रिव्यू स्कोर है जो मेरा 424 का वो है 85 और जो 429 का है वो है 80। सो, दोनों ही आउट ऑफ हंड्रेड है। लाइक 424 के लाइक 432 बीटा 4 के लिए 85 आउट ऑफ 100, बीटा 3 429 के लिए 80 आउट ऑफ 100। अब बात कर लेते हैं कॉमन बग्स की। तो दोनों ही केसेस में Zenfone logo during during boot screen available है। अगेन गैप बिटवीन अगर आप जेस्चर नेविगेशन यूज़ करोगे वो भी दोनों में ही परसिस्ट कर रहा है। इसके अलावा ये जो होम स्क्रीन पे गूगल का विजेट है ये भी, अब ये नहीं पता कि यार अगर ये ए ओ एस पी वर्जन लेके चल रहे हैं तो शायद ये पर्पसली ही किया गया है asus की तरफ से। उसके अलावा ये सेटिंग्स वाली सजेशन हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ली है। इसके अलावा कम्युनिटी की तरफ से जो ओवरऑल दोनों में इशू हैं वो वही है, फ्रीक्वेंट बैटरी ड्रेनेज है, कभी कभार अनरिस्पॉन्सिव बिहेवियर है, स्लो चार्जिंग किसी किसी केस में है, ब्राइटनेस इशू है, poor sound quality like four twenty four thirty two में भी है, 429 में भी है, apps and crashing and many more. तो मेरी तरफ से यही सब कुछ था related to like version between like versus between beta four and beta three. तो hope you like this video. If you really like this video kindly share this with your friends and family, and apart from this please subscribe to our channel because this will surely motivate us and boost us to create more videos like this in the coming future. Finally, it's the time to sign off now. Bye for now. Thanks.
Let's synchronize.